असलाम लेकम वीवर्स वेलकम टू बतीक सिठी यूट्यूब चैनल वीवर्स आज किस वीडियो में बहुत हुपसूरत प्रिंसिस कट कुर्ती की कटिंग और स्टीचिंग करना शेर करूंगी तो लेयासा वीडियो को एंड तक देखिए वीडियो अच्छी लगे तो चैनल को सबसक्राइब करें और लाइक के बटन को जरूर प्रेस करें प्रिंसिस कट गुडिय की कटिंग के दौरान एक इंच गेर स्यादा रखें तो यह मैंने कुडियी की कटिंग का ली है एक इंच गanting जादा रख्या है तीरे में कोई तब देली नहीं करनी सेम तीरा रखें और यहां पर छे इंच पर निशान लगाएं और सामने रखके चोदा इंच पर निशान लगाएं और इस तरफ चार इंच पर निशान लगाएं अगर आप अतले हैं तो साड़े तीन इच पर लगा लें तो 6 इंच का और 4 इंच का निशान को आपस में मिला ले इस तरह करके तो शेल्ट को उपर से हमने निशान लगा लिया है अब नीचे की तरफ तो ये शेल्ट का गेर है इसे 6 इंच के निशान लगाएं और शेल्ट के चेंच के निशान और 4 इंच के निशान को आपस में जोर ले इस तरह करके यह मेरी शेर्ट थोड़ी सी एलान है इस तरह एंची टेप की मदद से निशान लगा ले तरह निशान के उपर से कटिंग कर ले इस तरह करके यह प्रिंसिस की कटिंग हमारी मुकमल है तो इस पैनल पर यह हम सीड़ी लेस लगाएंगे अब कोई भी लेस लगा सकते हैं तो यह इसकी मुकमल कटिंग है शेर्ट की अब शेर्ट के उपर सीड़ी लेस लगा ले आप इस पैनल पे कोई भी लेस लगा सकते हैं चाहे वो शिटल की हो, नेट की हो या अरगेंजा की हो ज्यादा चोड़ी हो या कम अपनी पिसंद से लगा सकते हैं इसके दरम्यान में आप पाइपिंग भी कर सकते हैं हम शेल के पिस को नीचे रखें और लैस वाले पिस को उपर रखें सलाई लगा लें यह देखें कितनी खुबसूरती से लैस लगाई है कितनी सफाई के साथ लगी है लैस अब दूसरी साइड पे भी इसी तरह लगा लें तो यह मैंने दूसरी साइड पे भी लैस लगा ली है उमीद करते हूं कि आपको प्रिंसिस काट कूरती की कटिंग और स्टेचिंग समझ आ गई होगी अगर वीडियो चे लगे तो चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें वीडियो देखने का बहुत शुक्रिया